हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि हम लोग देख रहे थे BCS011 का जून 2023 का solution, ठीक है। तो आज हम लोग देखने वाले हैं इसका क्वेश्चन नंबर वन का बी, सी और डी, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो ये क्वेश्चन कह रहा है describe the need and working of any two input devices. तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है और मैंने इसका आंसर जो लिखा है वो देख लेते हैं। चलिए, तो देखिए पहला इनपुट डिवाइस बोला है, तो आप लोगों को सिंपली ये भी पता होगा इनपुट डिवाइस सबसे नॉर्मल सोचे तो क्या, कीबोर्ड है ना। कीबोर्ड जो होता है वो इनपुट डिवाइस ही होता है ना, और एक माउस कह सकते हैं। तो दो इनपुट डिवाइस के बारे में बोला है और मैंने देखिए दो लिख दिया, एक कीबोर्ड और दूसरा माउस, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं। तो कीबोर्ड क्या होता है, तो इसका नीड हम तो मैंने एकदम अच्छे से पॉइंट में लिख दिया है। तो नीड देखिए टेक्स्ट इनपुट और कम्युनिकेशन के लिए, ठीक है। तो टेक्स्ट इनपुट में क्या होता है, keyboards are initial for entering text, text commands and other alphanumeric character into a computer system. कोई हार्ड था, ठीक है। कीबोर्ड का क्यों यूज़ करते हैं हम लोग, कैरेक्टर को, टेक्स्ट को एंटर करने के लिए, है ना, कंप्यूटर को कमांड देते हैं, तो वही बस लिखें। और कम्युनिकेशन के लिए तो facilities communication through emails, messaging, document creation and other written interaction. और कीबोर्ड का ही यूज़ हम लोग इंट्रैक्शन करने के लिए करते हैं, कम्युनिकेशन करने के लिए करते हैं। जैसे कि आ, हम लोग व्हाट्सएप पे बात करते हैं तो उसमें हम लोग कीबोर्ड का यूज़ करते हैं, तो उसको टेक्स्ट भेजते हैं, है ना, उससे बात करते हैं, हाय हेलो कैसे हो वगैरह। ईमेल भेजते हैं बिजनेस और इसमें, है ना, मैसेजेस करते हैं लोगों को, डॉक्यूमेंट बनाते हैं किसी तरह का हम लोग, मान लीजिए किसी वर्क रिकॉर्ड रिलेटेड कोई डॉक्यूमेंट बना दिए, वो सब, तो सब कीबोर्ड का यूज़ होता है। तो मैंने एकदम सिंपल सा दो पॉइंट लिख दिया है। और इसका वर्किंग कैसे होता है देखिए, तो switch mechanism, keyboard use, use a switch mechanism benefit beneath each key. When a key is pressed, the switch completes an electric circuit signaling the computer. तो एकदम इसमें आपको एकदम इसमें ज़्यादा लोड नहीं लेना है। आप नीट लिखोगे तो क्या नीड होता है, तो टेक्स्ट इनपुट भी वही हम लोग एंटरिंग टेक्स्ट करते हैं, कमांड करते हैं, अदर अल्फाबेट, ठीक है, इतना लिख दिया नीड में। और वर्किंग, वर्किंग में क्या करते हैं, तो स्विच मैकेनिज्म, जब हम लोग कीबोर्ड में कोई बटन प्रेस करते हैं तो वो बटन क्या करता है, एक इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट करता है और फिर वो कंप्यूटर पे जाके दिखा देता है, है ना। जैसे कि मान लीजिए आप कीबोर्ड में ए प्रेस किए तो वो कंप्यूटर पे शो होता है, तो वही उसको कहते हैं स्विच मैकेनिज्म। इतना लिखोगे, मैंने जो ये, ये लिखा है, इतना बताया है, ये मैक्स टू मैक्स है, ठीक है। आप इसका चाहो तो नीड में एक पॉइंट लिख देंगे और वर्किंग में एक पॉइंट लिख देंगे, ख़त्म, पूरा मार्क्स मिलेगा आपको, च-, दो चार मार्क्स का है शायद ये क्वेश्चन, ठीक है।
तो देखिए कीबोर्ड हो गया। इसी तरह से माउस का भी देख लेते हैं। तो माउस का नीड लिखे पॉइंटिंग एंड क्लिकिंग, ये कोई अलग बात नहीं है, आप लोगों को भी पता होता है। माउस का यूज़ क्या करते हैं, क्यों करते हैं हम लोग? Provides a simple and intuitive way to point to object on on the screen and interact with them by clicking. कोई हार्ड चीज़ था? हम लोग क्या करते हैं, पॉइंट करते हैं किसी ऑब्जेक्ट को और उसको क्लिक करके उससे ऑन वगैरह जो भी करना होता है, ऑन हो ऑफ हो, माउस का यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर दूसरा है मैंने नीड लिखा है गेमिंग के लिए। बहुत सारे लोग गेमिंग गेम करते हैं तो उनको पता होगा कि गेम में कैसे यूज़ होता है माउस का। तो वही लिखे हैं, widely used in gaming for navigation, targeting and controlling character in the virtual environment, है ना। कैरेक्टर को हम लोग को कंट्रोल करते हैं, माउस हिलाते हैं left side right side, button click करके गन शॉट करते हैं, है ना, एम लगाते हैं, लूट करते हैं, सब कुछ। तो वो हो गया माउस के लिए, मैंने एकदम सिंपल लिखा है, ठीक है। और इसका वर्क वर्किंग कैसा होता है, तो ऑप्टिकल और लेज़र सेंसर, हम लोग को जैसे पता है कि माउस के अंदर एक छोटा सा लेज़र टाइप का होता है जिसको हम लोग मूवमेंट करते हैं तो वो होता है। तो मैंने बस वही लिखा है। देखिए, the button the bottom of the mouse contains an optical और laser sensor that detects movement of the on the surface, है ना। उसी को फिर कैसे वर्क करता है वो बताना है आपको, है ना। तो माउस का तो पता है, सेंसर लगा होता है, उसको हिला हिलाते हैं तो वो मूवमेंट समझता है और उसी तरह से स्क्रीन पे शो होता है कर्सर हम लोग का, ठीक है। और फिर दूसरा लिखा है मैंने बटू बटन एंड स्क्रॉल व्हील। और क्या होता है माउस में, सेंसर तो समझ में आ गया, हिलने का, हिल उसको सेंसर की वजह से उसको जब हिलाते हैं तो वो मूवमेंट होता है, ठीक है। उसके अलावा बटन होता है, स्क्रॉल बार होता है, तो मैंने वही लिखा है, mouse button and scroll wheels provide additional input options, है ना। Clicking, double clicking, right clicking and scrolling are common function. तो बस वही है, आपको इसमें ज़्यादा कुछ नहीं लिखना। वर्किंग में ये सब चीज़ आपको पहले से पता होगा कि माउस का बटन होता है, उसमें लेफ्ट क्लिक करते हैं, राइट क्लिक करते हैं, डबल क्लिक करते हैं, है ना। उसका जो स्क्रॉल होता है उसको स्क्रोलिंग करते हैं ऊपर नीचे करने के लिए, तो बस वही सब लिखे। और इसी तरह से मैंने कीबोर्ड का भी वर्किंग लिख दिया था कि स्विच मैकेनिज्म, उसको क्लिक करते हैं तो वो होता है, है ना। कम्युनिकेशन करने होता है। Keyboard usually connect to the computer via USB, Bluetooth और अदर कम्युनिकेशन इंटरफेस। वर्क कैसे करता है, अब मान लीजिए मेरे पास लैपटॉप नहीं है, मेरे पास एक कंप्यूटर है, तो कंप्यूटर का तो एक हो गया डेस्कटॉप, है ना, और एक हो गया कीबोर्ड। तो कीबोर्ड को भी हमको कनेक्ट करना पड़ता है ना, सीपीयू से कनेक्ट करेंगे तब जाके ना वो कीबोर्ड काम करेगा, ठीक है। या डेस्कटॉप से कनेक्ट करेंगे, किससे भी कनेक्ट करेंगे तो तब ना जाके वो काम करेगा। तो वही है, वर्क कैसे करता है। सिंपल सा क्वेश्चन था, मैंने एकदम अच्छे से डिटेल में बताया, आप इसको अपने हिसाब से लिख सकते हो आंसर, ठीक है, दो लाइन में चार लाइन में।
कीबोर्ड के बारे में लिख देंगे, फिर माउस के बारे में लिख देंगे, ठीक है। तो ये था सिंपल क्वेश्चन वन का भी। अब आइए देख लेते हैं हम लोग इसका वन का सी नंबर क्वेश्चन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग को ये वाला पीडीएफ चाहिए ना जून 2023 का BCS-011 का, तो आप सिंपली मेरे को इंस्टा पे मैसेज कर दीजिएगा। फ्री पीडीएफ नहीं है, पेड है, तो आप वहाँ पे मैं बता दूंगा आपको कैसे पे करना है। आप पे करोगे और मैं ये पीडीएफ आपको वहाँ पे दे दूँगा, ठीक है। आपको सिंपली इस वीडियो का लिंक कॉपी कर लेना है और वहाँ पे जाके पेस्ट करके बोलना है ये वाला मेरे को पीडीएफ चाहिए, ठीक है। तो मैं ये वाला पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दूँगा। तो आइए ये क्वेश्चन देख लेते हैं क्या बोल रहा है। What are operating systems, explain any four operating system services, ठीक है। तो देखिए ये जो Operating System था ना, ये दिसंबर 2022 में भी आया था और इसमें भी ना क्वेश्चन रिपीट करते हैं, पर बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न होता है कि अरे भैया इसमें तो क्वेश्चन रिपीट करता ही नहीं है। क्वेश्चन रिपीट करते हैं, ठीक है, बस उसका लिखने का तरीका चेंज हो जाता है। जैसे इसमें पूछा है कि Operating System क्या होता है और उसका फोर Operating System service बोलने के लिए, हो सकता है आपके exam में अलग ढंग से यही क्वेश्चन आए, ठीक है। तो आपको टॉपिक वाइज समझना है। जैसे इसमें पूछ रहा है Operating System, तो बस आप Operating System को समझ के रखिए, उसके अलावा जो क्वेश्चन है उसको इग्नोर कीजिए। बस वो Operating System में इस टॉपिक को समझे, उसको याद कर लीजिए। उसके बाद आपसे उसका नीड पूछेगा तो आपने मान लीजिए उसका नीड नहीं पढ़ा है, ठीक है, एडवांटेजेस पढ़ लिया है, तो आप एडवांटेजेस लिख के आइएगा, ठीक है। आपको नंबर अच्छे ही मिलेंगे, ये नहीं कि अगर पाँच मार्क्स का है तो आपको उसमें एक मार्क्स देगा या हाफ मार्क्स, वैसा नहीं है, तीन मार्क्स चार मार्क्स ही देगा, ठीक है। तो इसलिए टॉपिक को समझिएगा, क्वेश्चन हमेशा टॉपिक रिपीट करते ही करते हैं। तो आइए देख लेते हैं ये क्या है। Operating system is a software that acts as a intermediary between the user and computer hardware, है ना। It is a program with the help of which we are able to run various application. It is it is the one program that is running all the time. मैंने दिसंबर 2022 में भी ये क्वेश्चन आया था, मैंने यही दिया था उसका आंसर, ठीक है। तो अगर आप लोग नहीं देखे हो तो उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा, दिसंबर 2022 का भी मैं इसका सॉल्व करवा दिया हूँ। तो देखिए नाम से पता चल रहा है Operating System क्या होता है, ये यूज़र और कंप्यूटर हार्डवेयर के बीच का इंटरमीडिएट होता है, जब उन दोनों के बीच में ये Operating System रहता है। और ये ये एक ऐसा सिस्टम है ना जिसमें सब एप्लीकेशन, हम लोग सारा काम इसी के ज़रिए करते हैं, Operating System के ज़रिए ही करते हैं। तो वही लिखें, it's program, it is a program with the help of which are able to run various application, यानी कि जितने एप्लीकेशन होते हैं Operating System की वजह से ही चलता है। और ये एक ऐसा प्रोग्राम होता है ना जो ऑल द टाइम चलता है। जैसे ही आपने कंप्यूटर अपना ऑन किया, Operating System के जरिए ही आप कुछ भी करोगे तो Operating System तो वर्क कर ही रहा है आपके बीच में और हार्डवेयर के बीच में, ठीक है। तो ये था सिंपल सा डेफिनेशन।
और उसके बाद पूछ रहा है explain any four operating system services. तो आप देखिए सर्विस, services देख लेते हैं। तो देखिए पहला है प्रोग्राम एग्जीक्यूशन, दूसरा है इनपुट आउटपुट ऑपरेशन, फिर उसके बाद है communication between processes, file management. मैंने इसमें तो चार पूछा है लेकिन मैंने आपको सब बता दिया है, देख लेते हैं, ठीक है। तो अब मान लीजिए आपसे कोई क्वेश्चन पूछ लेता है Operating System से, अगर आपको नहीं आता है तो उसका services याद किया है आपने, जैसे अब यहाँ पे दिख रहा है, तो आप लिखना शुरू कर दीजिए services, पॉइंट लिखे, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, इस तरह से, ठीक है। छोड़ के आने से अच्छा है कुछ तो लिख के आओगे ना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहला है services प्रोग्राम एग्जीक्यूशन। तो the operating system manages the execution of software programs, ensuring they run efficiently and in the correct sequence. It allocates CPU time and resources to program, allowing them to perform task. तो वही सिंपल है प्रोग्राम एग्जीक्यूशन। तो ये क्या करता है, Operating System मैनेज करता है प्रोग्राम, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम का कि वो सही से काम करे और करेक्ट वे में काम करे, ठीक है। तो ये हो गया प्रोग्राम एग्जीक्यूशन का, देख सकते हैं काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में मैंने लिखा हुआ। उसके बाद है दूसरा इनपुट आउटपुट ऑपरेशन। तो ऑब्वियस सी बात है, आप ऑपरेटिंग, जैसे ही मैंने बोला सिस्टम ऑन करते हो तो Operating System पे ही काम करते हो आप, तो कुछ इनपुट देते होंगे ना। मान लीजिए यूट्यूब पे है तो कोई वीडियो सर्च करोगे तो उसका इनपुट दिए है ना, फिर वो आपको वीडियो ला के दिया, तो आपने इनपुट आउटपुट किया ना ऑपरेशन। तो देखिए it facilitates communication between software application and hardware device. This include reading data from input device, है ना, like keyboards and mic, and sending data to output device such as monitor and printer. तो वही चीज़ है, सिंपल इनपुट करना, इनपुट दिए हम लोग कीबोर्ड से और वो हम लोग को आउटपुट दिया डेस्कटॉप पे, वही हो गया इनपुट आउटपुट ऑपरेशन। उसके बाद है कम्युनिकेशन बिटवीन प्रोसेसेस। तो Operating System क्या करता है, the operating system enables processes to communicate and share data, ठीक है। This inter process communication allow program to work together और एक्सचेंज इंफॉर्मेशन, यानी कि दो प्रोसेस के बीच में, है ना, आ, दो प्रोग्राम चल रहा है, उन दोनों के बीच में हम लोग डेटा एक्सचेंज कर सकते हैं, जिसकी वजह से दोनों अच्छे से काम कर सके और एक साथ काम कर सके, ठीक है। तो उसके बाद है फाइल मैनेजमेंट, ठीक है। तो फाइल मैनेजमेंट नाम से ही पता चल रहा है आप लोग को। तो it organize and control access to files and data storage, है ना। क्या करता है ये, ऑर्गेनाइज करता है, कंट्रोल करता है फाइल को और डे-, और डेटा स्टोरेज को। The operating system O S provides a structured way to create, store, retrieve and manage files and di-, directories. File management है, नाम से ही पता चल रहा है, फाइल को मैनेज करेगा, क्या क्या करेगा मैनेजमेंट, उसको क्रिएट करेगा, स्टोर करेगा, डिलीट करेगा, रिट्रीव करेगा, है ना। तो वो हो गया फाइल मैनेजमेंट का।
उसके बाद है मेमोरी मैनेजमेंट, नाम से ही पता चल रहा है क्या करेगा। Memory management involves allocating and deallocating memory RAM for processes and ensuring efficient utilization of available memory resources, है ना। नाम से ही देखिए मेमोरी मैनेजमेंट क्या करेगा, मेमोरी को मैनेज करेगा। कैसे करेगा, उस मेमोरी को एलोकेट करेगा, है ना, उसको कोई वैल्यू देगा, डी एलोकेट करेगा यानी मेमोरी हटाएगा, डिलीट करेगा, क्रिएट करेगा, है ना। और, और ये भी चेक करेगा कि वो मेमोरी सही से वर्क कर रहा है, एफिशिएंट वे में, उस मेमोरी का जितना भी हम लोग स्पेस लिए हैं उसको सही से यूटिलाइज कर रहे हैं कि नहीं, तो वो हो गया हम लोग का मेमोरी मैनेजमेंट, ठीक है। उसके बाद भी और भी कई सारे हैं, जैसे प्रोसेस मैनेजमेंट, ये देखिए security and privacy, resource management, user interface, networking, error handling, time management. तो ये इस तरह से आप लोग को बहुत सारा मैनेजमेंट दिया हुआ है, लेकिन मैंने यहाँ पे चार पाँच बता दिया है, बाकी भी आपको लिखना होगा लिखिएगा, लेकिन आपको इसमें तो चार बोला है तो आप इसमें से कोई भी चार लिख सकते हो, ठीक है। और आपको ज़रूरी नहीं है कि ये पूरा ही लिखना है, आप समझ गए प्रोग्राम एग्जीक्यूशन में क्या होता है, प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना, तो आप उसका हल्का सा डेफिनेशन दे सकते हो। इनपुट आउटपुट का तो बहुत सिंपल है, समझ गए आप, है ना। कम्युनिकेशन बिटवीन प्रोसेस यानी दो एप्लीकेशन बीच में, दो प्रोग्राम के बीच में कम्युनिकेशन होना, फाइल मैनेजमेंट फाइल को मैनेज करना, मेमोरी मैनेजमेंट मेमोरी को मैनेज करना। देखिए प्रोसेस मैनेजमेंट ये भी आपको समझ में आ गया होगा, प्रोसेस को मैनेज करना कि प्रोसेस सीक्वेंसली काम कर रहा है कि, है ना, सीक्वेंस में काम कर रहा है कि नहीं, सही ढंग से काम कर रहा है कि कहीं कहीं रुक तो नहीं किया, तो वो हो गया प्रोसेस मैनेजमेंट। ये सब आप समझ ही गए होंगे आप, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर वन का सी। अब आइए देख लेते हैं हम लोग इसका वन का डी नंबर। तो ये क्वेश्चन कह रहा है explain the difference between wired and wireless communication. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आइए देख लेते हैं। तो देखिए Wired कम्युनिकेशन, मैंने एकदम इसको पॉइंट में बताया, आप भी अगर exam में पॉइंट में लिख के आते हो ना तो बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो देखिए wired communication utilise physical cables और वायर्स फॉर कनेक्शन। देखिए Wired और Wireless पूछा है तो समझ गए होंगे वायर कम्युनिकेशन जिसमें वायर का यूज़ हो रहा होगा, जिसमें फिजिकल कोई वायर होगा, केबल होगा, है ना। तो वही लिखा है यूटिलाइज फिजिकल केबल्स और वायर्स फॉर कनेक्शन, यानी कि कनेक्शन के लिए फिजिकल वायर का यूज़ होता है वायर कम्युनिकेशन में। उसका देखिए generally more stable and reliable due to a consistent physical connection. तो देखिए वायर कम्युनिकेशन जो होता है ना वो मोर स्टेबल होता है, यानी कि एक बार उसको अगर आपने कनेक्शन कर दिया है तो एक बार कर देंगे तो वो लंबा लंबे समय तक रहेगा, है ना, और उसमें ख़राबी भी बहुत कम ही होगा, क्योंकि एक बार आप कनेक्शन कर दिए तो आप वो लंबे समय तक यूज़ कीजिए, दस साल बीस साल तक, ठीक है। तो वही है लिखे और वही सब है, देखिए बहुत सिंपल लिखेंगे, आप पढ़ते जाओगे और समझते जाओगे। उसके देखिए provides higher data transfer speeds compare to wireless communication. तो ये जो वायर कंपनी कम्युनिकेशन होता है ना, ये ज़्यादा स्पीड होता है Wireless कम्युनिकेशन से, ठीक है। Consider consider more secure secure as it is require physical access to cable from unauthorise access, ठीक है। तो ये मोर सिक्योर सिक्योर होता है क्योंकि uh, अगर आपको इसके लिए फ़िज़िकल एक्सेस की ज़रूरत होती है, इस जिसकी वजह से हम लोग अनऑथराइज जो भी चीज़ें होते हैं उससे बच जाते हैं। उसके बाद देखिए इंस्टॉलेशन में be more complex specially over long distance. देखिए अगर वायर कम्युनिकेशन, इसका एक प्रॉब्लम ये हो सकता है कि इसका जो इंस्टॉलेशन होता है ना, यानी कि उसको लगाने में उसमें थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, वो मेहनत वाला काम हो सकता है, ठीक है, क्योंकि उसमें पूरा फिजिकल वायर लगेगा। मान लीजिए आपको यहाँ से लेके आपका दोस्त है 200 किलोमीटर दूर, तो अगर आपको वायर कनेक्शन बनाना है वायर वाला, तो आपको यहाँ से लेके आपके दोस्त तक यानी 200 किलोमीटर का एक वायर सेट करना होगा, तब जाके आप उससे बात कर पाओगे। तो वो लगाने में वक्त लगेगा, है ना, और वो थोड़ा डिफ़िकल्ट भी है। उसके बाद देखिए requires less maintenance once installed. लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि एक बार आप उसको लगा दोगे तो फिर आप वो लंबे समय तक टिका रहेगा, है ना, तो वही हो गया लेस मेंटेनेंस, कम मेंटेनेंस लगता है। उसके बाद देखिए example for transmission mediums include coaxial cables, fibre optic cables and twisted pair cables. तो वही है एग्जाम्पल है, ठीक है, केबल्स के नाम है। तो ये हो गया Wired कम्युनिकेशन का, एकदम सिंपल लैंग्वेज में लिखे हैं, पॉइंट में लिखे हैं, आप भी ऐसे ही लिख के आइएगा। अब देखिए Wireless कम्युनिकेशन, तो इसमें क्या होता है, uses wireless signals such as radio waves और microwaves for data transmission. Wireless नाम से ही पता चल रहा है, जिसमें वायर का कोई फिजिकल यूज़ ही नहीं है, चीज़ का इंस्टॉलेशन वगैरह है ही नहीं इसमें, सब कुछ जैसे जैसे हम लोग का Wireless सिग्नल्स होता है, जैसे रेडियो वेव्स हो गया या माइक्रोवेव्स हो गया फॉर डेटा ट्रांसमिशन, डेटा को एक से दूसरे जगह पे भेजने के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल इंक्लूड वाईफाई, ब्लूटूथ और नेटवर्क्स, है ना। जैसे कि हम लोग वाईफाई से कैसे डेटा को ले लेते हैं, या फिर ब्लूटूथ के ज़रिए कैसे हम लोग एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल पे कोई वीडियो भेज देते हैं या ऑडियो भेज देते हैं, तो वो सब Wireless कम्युनिकेशन हुआ ना। इसके ऐसा तो नहीं है ना कि आपको एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में भेजना है तो आपने एक केबल लगाया दोनों के बीच में तब जाके भेजा, ठीक है। ये सब आपको बहुत सिंपल पता होगा, ऐसी बिना पढ़े भी अगर देख लेते क्वेश्चन तो आप लिख पाते। उसके बाद देखिए subject to signals interference potentially making it let less stable. देखिए लेकिन इसमें Wireless कम्युनिकेशन में दिक्कत तो होती है, जैसे कॉल पे भी बात करते हैं तो अगर सिग्नल कट हो गया तो आपको दिक्कत हो जाता है, आवाज़ नहीं जाता है आपका, है ना, या फिर सिग्नल नहीं होने की वजह से, नेटवर्क नहीं होने की वजह से फ़ोन ही कट जाता है, तो वो सब दिक्कत होता है।
उसके बाद स्टेबल नहीं रहता है ये, वही बोला है इसमें। उसका देखिए data transfer speed can be lower specially in crowded और ऑब्स्ट्रेटिक इन्वायरमेंट्स। और यहाँ पे डेटा ट्रांसफ़र भी स्पीड जो होता है वो स्लो होता है, और वो ऑब्वियस भी है। जैसे कि हम लोग मान लीजिए रेडियो ही सुन रहे होते हैं तो अगर एक जगह रहेंगे तो वहाँ पे अच्छे से नेटवर्क आ रहा है तो आवाज़ आएगा आपको, लेकिन हल्का सा मोबाइल इधर उधर कर देंगे तो नेटवर्क चला गया और उसके बाद वो आवाज़ नहीं आता है सही से। तो और इसका स्पीड भी स्लो होता है। उसका देखिए wireless signals can be intercepted posing security risk. और ये जो Wireless सिग्नल होता है ये हम लोग को रिस्क में भी थोड़ा प्रॉब्लम करता है, सिक्योरिटी रिस्क भी इसका ब्रीच होता है, ठीक है। जैसे कि अगर मान लीजिए अब ऑनलाइन ही तो है, सिग्नल ही है ना, तो अगर मान लीजिए दूसरी जगह कनेक्ट हो जाता है, जैसे कॉल भी देखते हैं ना कभी-कभी दूसरे जगह लग जाता है या फिर क्रॉस कनेक्शन हो जाता है, तो वो सब हो गया, जैसे सिक्योरिटी ब्रीच होता है। उसके बाद देखिए generally more convenient to install specially where laying cables is impractical. और लेकिन इसको Wireless कम्युनिकेशन है तो इसको इंस्टॉल करने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता, ये आसानी से हो जाता है। और जहाँ पे, और स्पेशली वहाँ पे जहाँ पे केबल्स लगाना शायद नामुमकिन टाइप का हो, तो उस जगह पे ये Wireless कम्युनिकेशन आराम से काम हो जाता है। उसका देखिए may requires more maintenance addressing signal strength issue and potential, potential interference. और इसका मेंटेनेंस को भी इसको अच्छे से करना पड़ता है, अ, मतलब हमेशा सिग्नल स्ट्रेंथ देखना पड़ता है, सिग्नल सही से है कि नहीं, नेटवर्क सही से है कि नहीं, वर्क सही से कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो ये था पूरा Wireless कम्युनिकेशन और Wired कम्युनिकेशन। मैंने यहाँ पे 5-7 पॉइंट बता दिया है, आप इसमें से 3-4 लिख दीजिए, 5 लिख दीजिए, ठीक है, जिस हिसाब से क्वेश्चन है उस हिसाब से लिख दीजिए, मार्क्स आपको फुल मिलेगा। ये पूरा मैक्स है, अगर आप इतना लिख देते हो तो फुल में फुल मिलेगा, लेकिन आप इसमें से कम भी कर सकते हो, 2-3 पॉइंट कम भी कर सकते हो दोनों में से, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 1 का डी। तो मैंने इसमें 1 का बी, सी और डी बना के दे दिया है, और मैंने 1 का पहले ही बना दिया था। तो अगर आप लोग को ये वाला वीडियो समझ में आ गया है तो लाइक कर दीजिए इसको, ठीक है। और अगर आपको ये वाला पीडीएफ चाहिए तो मैंने बता ही दिया है, इंस्टा पे मैसेज कीजिएगा, फ्री नहीं है, पेड है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।